अज का हमारा रेसीपी है कस्टर्ड रेसीपी और इसमें बनेना एसंस तालनी की भी जोड़ोत नहीं यह क्ट्टरड में बनेना एसंस है कि यह हमारा बनेना स्लेवर है इसलिए यह एक कप है पिसी हुई चीनी और ये रूम टमप्रेचर पर मिल्क और ये दो कप मैदा और ये एक कप कस्टर्ड पोडर और ये एक कप ऑल और ये है एक चम्मच बेकिंग पोडर हाफ चम्मच सोडा गवाली आप अपने इसाब से और ये नाप बनाया है आप अपने इसाब कोई साब भी नाप बनाता शवक्ता सकता है अपतो पहलेसे मैदा और इसे मिक्स करने के लिए छान सकते हैं मैं अल्रेडी छान चुकी हूं चीनी एड़ करेंगे, पिसी वी चीनी कस्टर्ड पॉर्टर एड़ करेंगे, सब इस अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे घोल लेंगे तो आप यह देख सकते हैं, मैंने इसे प्लट लिया है, वह मारा कांच का बॉल, छोटा परड़ा से इसलिए अज हम इसे करेंगे, मिक्स अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है, अब इसमें हम डालेंगे ओयल मिक्स करेंगे, मिक्स करेंगे, तक इसमें कोई भी लंग्स या गांटे ना बनेंगे अच्छी अच्छी करेंगे आप देल सकते हैं इसके लिए हमें और दूद एक्ट करना होगा सब्सक्राइब कर दूद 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 आपणाया है यह देखा हम ऐसी तरीके का चाहिए आप देख सकते में एक भी लंग या गांठे नहीं है तो आप इसी तरीके से इसे मिक्स करें अब यह हमारा बैटर विश्कुल रेडी है तो चलिए इसे केक से इन में एट करते हैं तो आप यह देख सकते हैं तो चाहिए से इसका मीशर अच्छी तरीके से प्रिट लिया है यह आपके वांपर डिल पंड है Wikipakyaсе के अ कॉंटिटी बढ़ान का चाहिए आपका सकते है और यह नहीं अब हम इसके अंदर एड़ करेंगे थोड़ा से तूटी-फूटी अगर आपके पास है तो आप डाले अगर आपके पास में है तो नडाला या ऑप्शनल है बदकुर तो यह मैं इसके अंदर एड़ करेंगे अब मैं इसके अंदर एकड़ों में पैसलों में शभीको इस तरीचे से अब इसे एक के दो बार टैप कर लेंगे और इसे बेक होने लेगे तो आप यह देख सकते हैं हमारा फिल्कुल यह रेडी है इसके ऊपर से हम थोड़ा सा टूटी-फोटी एड़ कर देंगे इस तरीचे से ताकि हमारा एक केक में बहुत ही चंदर लगे और बहुत ही खुबसूरत लगे थोड़ा कलरफूल बन जया तो इस तरीचे से अब हम एक हमारे औरकिरा देकर कर लेड़ा तो आप यह देख सकते हैं यह मैंने कडाउं लिल्या ऐ और इस धक्कन डाल दिया है और इस धक हमें दापकन के ऊपर मैंने आटः चिपका दिया इसके अजय से हमिए और यह कुछ भी नहीं डाल कि आप pos और इसे साफ़ दाने के लिए एड़ कर देंगे यह आप देख सकते हैं इसे मैंने डाल दिया है और इसे मैं दख देती हूं इसे बीच में बिल्कुल भी खोलना नहीं है इसे 40-45 मिनट low to medium पे इसे पकने देंगे इसे बेख होने देंगे इसे 40-45 मिनट बाद मैं आपसे मिलती हूं तो आप यह देख सकते हैं कि 40 मिनट हो चुका आप इसे खोल के देखे यह देखें यह अच्छी तरीके से हमारा केक बूल चुका है अब हम इसे तूर्पिक के हैरट से इस तरीके से यह लेखें बिद्कुल क्लीन है इसे मतलब हमारा केक पेक हो चुका अब हम इसे थोड़ी देर ठंडा होने देते तुर मैं आपसे मिलती तो आप यह देख सकते हैं कि हमारा केक बनके बिल्गुल रड़ी है यह थंडा हो चुका है अब हम इसे डीमोट कर लेते हैं इसे प्लीक बिल्ट लेते हैं आपसे एसे प्लीकड लेते हैं कि यह दिए हमारा केक बनके बिल्कुल रड़ी है इसे वी भी अब टूटी-फूटी डाला रहा है उसका कछ दाख हो गया आपके प्रावल्म नहीं है अब हम प्लेट लेते हैं कर दो हैं मैं कि कितना इसकुषा पार्म जी बनां है हमारा केक हमारी अच्छी कि था इतला है कि रिखी होका दित हुआ है नario किन हें में पाल ये गणा आप दोल दिताध कॉति अपिका कichen criminal की तो चलिए मैं अब इसे काड़ के दिखाती हूं कि अंदर से लग कैसे रहे हैं कि यह आप देखा हूं कि कुल की अंदर से सॉफ्ट बने हैं अब तो जाली दार बने हूं है अब इसे बिखना आप पॉन जी है अब यह बिल्कोर जाली दार बने हूं है अब यह बिल्कोर पॉन जी है अब पॉन अब लून